Good morning friends, this is Anil and welcome to SUN 7H। दोस्तों ये जो फॉर्म है, इस फॉर्म को सभी बयालीस हज़ार नवनियुक्त जो शिक्षक हैं, सभी बयालीस हज़ार नवनियुक्त शिक्षकों को इस फॉर्म को फिल करना है। दोस्तों इस फॉर्म को फिल करके आपको एनआईसी में, अपने अपने जिला के एनआईसी में इसको सबमिट करना है। दोस्तों आपको अपने बीआरसी से ये ऐसा इंस्ट्रक्शन दिया जाएगा, या तो ये भी हो सकता है कि आपके बीआरसी में खुद सबका जमा ले लिया जाएगा और बीआरसी से आपके जिला के एनआईसी में भेज दिया जाएगा एक ही बार में। अदरवाइज आपको बीआरसी से इंस्ट्रक्शन दे दिया जाएगा कि आप अपने ज़िले के एनआईसी में जा कर के जमा कर दें। दोनों चीज़ें हो सकती है, बीआरसी में भी जमा होगा तो यही जिला के एनआईसी में आएगा और एनआईसी में भी जमा होगा तो एनआईसी में ही रहेगा। तो आपको दोनों तरह का अपने बीआरसी से इंस्ट्रक्शन मिल सकता है कि आप बीआरसी में जमा कर दें सब लोग और सबका एक बार एनआईसी में जाएगा। अदरवाइज आप लोग सीधा फॉर्म को फिल करके और एनआईसी में जा कर के जमा कर दें। दोस्तों ये फॉर्म आगे आने वाले जो चुनाव हैं, नगर निकाय के चुनाव है दोस्तों, उसके लिए फॉर्म फिल हो रहा है और सभी बयालीस हज़ार शिक्षकों को भरना अनिवार्य होगा। दोस्तों ये फॉर्म आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक रहेगा, वहां से आप इसको डाउनलोड करके प्रिंट निकाल सकते हैं दोस्तों। और आपके बीआरसी से जो इंस्ट्रक्शन आएगा उसके आधार पे आप इसको बीआरसी में जमा कर दें, अदरवाइज आप इसको एनआईसी में जमा कर दें। तो देखते हैं हम लोग कि इस फॉर्म को किस तरह से फिल करना है। ये फॉर्म है दोस्तों आपका employee information proforma two to be filled using capital letters only. इस फॉर्म को आप जब फिल कीजिएगा तो केवल और केवल आपको कैपिटल लेटर में ही फॉर्म को फिल करना है। Paste recent colour passport size photo, यहाँ पे सबसे पहले आपको अपना एक फ़ोटो चिपका देना है दोस्तों। नेक्स्ट यहाँ पे देख लीजिए ऑफिस नेम। ऑफिस नेम में आप अपने विद्यालय का नाम लिखिएगा, जो भी आपका विद्यालय का नाम होगा, गवर्नमेंट मिडिल स्कूल और जो भी जगह का जो आपका विद्यालय का नाम जो भी होगा उस हिसाब से आप अपने विद्यालय का नाम यहाँ पे लिख दीजिएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट यहाँ पे देख लीजिए एम्प्लाई नेम। एम्प्लाई नेम में आप अपना नाम लिखिए, जैसे मेरा नाम अनिल कुमार है तो हम अपना नाम यहाँ पे अनिल कुमार लिख दिए हैं, ठीक है ना। ये ध्यान रखिएगा कि ऑफिस नेम में आपको अपने विद्यालय का नाम लिखना है। नेक्स्ट देख लीजिए यहाँ पे डेजिगेशन। डेजिगेशन आपका क्या है, असिस्टेंट टीचर का, तो आपको यहाँ पे असिस्टेंट टीचर यहाँ पे आपको फिल कर देना है दोस्तों, असिस्टेंट टीचर, ठीक है ना। नेक्स्ट यहाँ पे देख लीजिए सेक्स है। सेक्स में आपको मेल फीमेल अदर जो भी है, तो आप यदि मेल है तो मेल पे टिक कर दीजिए, फीमेल है तो फीमेल पे टिक कर दीजिए, अदर है तो अदर पे टिक कर दीजिए। वैसे बयालीस हज़ार नौ सौ शिक्षक में सब मेल और फीमेल का ही शायद ज्वाइनिंग हुआ है। नेक्स्ट यहाँ पे देख लीजिए सैलरी डिटेल्स। सैलरी डिटेल्स में आपको ग्रेड में एन ए भरना है। एन ए का मतलब नोट एप्लीकेबल होगा, आपको यहाँ पे एन ए भर देना है। बेसिक पे में आपको पंद्रह हज़ार तीन सौ अस्सी, पंद्रह हज़ार तीन सौ अस्सी फिल कर देना है। पे मैट्रिक्स लेवल को आपको खाली छोड़ देना है दोस्तों। ये पंद्रह हज़ार तीन सौ अस्सी आपका बेसिक पे हो गया और ग्रेड में एन ए हो जाएगा, आपका पे मैट्रिक्स लेवल में खाली छोड़ दीजिए। नेक्स्ट देख लीजिए डेट ऑफ रिटायरमेंट। तो डेट ऑफ रिटायरमेंट आप अपना निकाल लीजिए कि आपका रिटायरमेंट कब हो रहा है। तो आपका जो डेट ऑफ बर्थ है दोस्तों, आप उसमें सिक्सटी ईयर्स आप चेक लीजिए। आपका जो जॉब होगा वो साठ साल होगा। तो आपका जब भी अपना आपका जो डेट ऑफ बर्थ है तो डेट ऑफ बर्थ में आप यहाँ पे सिक्सटी ईयर्स को देख लीजिए और उस हिसाब से आप अपना डेट ऑफ रिटायरमेंट यहाँ पे फिल कर दीजिए, ठीक है ना। यहाँ पे ज्वाइनिंग डेट से नहीं देखना है, आपको अपना डेट ऑफ बर्थ से देख, देखना है, ठीक है ना। ज्वाइनिंग डेट से कोई नहीं देखेगा अपना डेट ऑफ रिटायरमेंट, आपको अपने डेट ऑफ बर्थ से आपको ये रिटायरमेंट देखना है। नेक्स्ट यहाँ पे देख लीजिए पोस्टिंग ब्लॉक नेम, जिस ब्लॉक में आपका पोस्टिंग हुआ है आपको अपने उस ब्लॉक का नाम लिख देना है। यदि औरंगाबाद में है तो औरंगाबाद ब्लॉक में, ठीक है, पटना ब्लॉक है तो पटना, जो भी है, गया ब्लॉक है तो गया अपना नाम यहाँ पे फिल कर देना है, ठीक है। मधुबनी तो मधुबनी, दरभंगा ब्लॉक जो भी है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे देख लीजिए मोबाइल नंबर, आपको अपना यहाँ पे मोबाइल नंबर दे देना है। नेक्स्ट में ब्लड ग्रुप, आपको जो आपका जो भी ब्लड ग्रुप है दे दीजिए, और प्लस माइनस यहाँ पे दे दीजिए। जैसे ए ब्लड ग्रुप है आपका तो ए यहाँ, और ए पॉजिटिव है तो प्लस यहाँ दे दीजिए, नेगेटिव है तो यहाँ दे दीजिए, ओ है तो ओ यहाँ दे दीजिए, प्लस माइनस जो भी है यहाँ पे आप इसको इस तरह से फॉर्म को फिल कीजिए। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए प्रेजेंट रेसिडेंशियल एड्रेस, आपका जो घर का एड्रेस है वो आपको यहाँ पे फिल कर देना है। आपका जहाँ पे घर है, घर किस ब्लॉक में आता है तो इस ब्लॉक का यहाँ पे नाम लिख देना है। होम डिस्ट्रिक्ट का आपको यहाँ पे नाम लिख देना है, ओके। अब देख नेक्स्ट आपको फिल करना है fill below the number and name of assembly constituency where, जो भी आपका जिस भी कॉन्स्टिट्यूएंसी में आप पढ़ते हैं आपको उसका नाम यहाँ पे लिखना है। पोस्टेड, आपकी जहाँ पोस्टिंग हुई है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा सभी नवनियुक्त बयालीस हज़ार शिक्षक दोस्तों, आपकी जहाँ पे पोस्टिंग हुई है, मान लीजिए कि आप पटना के रहने वाले हैं, आपका पोस्टिंग दरभंगा में हुआ है तो दरभंगा का जो एसी नंबर है वो आपको यहाँ पे देना है और एसी नेम आपको यहाँ पे देना है दोस्तों। यदि आपका दरभंगा में हुआ है तो यहाँ पे एसी नाम जो कि आपका डिजिट में होता है, दो तीन डिजिट में, लगभग तीन डिजिट में होता है, दो सौ बीस, दो सौ इक्कीस इस टाइप से, तो ये आपका एसी नाम हो जाएगा और एसी नंबर हो जाएगा और एसी नाम दरभंगा में है तो आपको दरभंगा हो जाएगा, ठीक है ना। आपको इस तरह से इसको फिल करना है। आप ये चीज़ आपको मिल जाएगा, आप अपना वोटर आईडी निकालिएगा तो आपको इसमें ये वोटर आईडी में आपको नहीं मिलेगा। जहाँ पे आपका चयन हुआ है वहाँ के एचएम है, वहाँ के जो शिक्षक है, जो लोकल है, आप उनसे पूछ करके ये एसी नाम, एसी नंबर और एसी नेम आपको भर देना है कि आपका जो विद्यालय है वो किस विधानसभा क्षेत्र के अंतर्गत आता है, असेंबली कंस्टिट्यूएंसी के अंतर्गत आता है। अब आपको भरना है अपने होम का, अपने आपका जो घर है वो किस एसी में पड़ता है, ये चीज़ आपको अपने वोटर आईडी में मिल जाएगा। और एसी नाम आपको पता भी होगा कि हम कहाँ पे वोट देने जाते हैं, तो नाम और नंबर आपको यहाँ पे मिल जाएगा। नेक्स्ट देख लीजिए प्रेजेंट रेसिडेंस, ठीक है, तो जो प्रेजेंट आपका रेसिडेंस है वो भी आप वहीं का दे सकते हैं जहाँ पे आपका अपना घर है, और प्रेजेंट रेसिडेंस आप वहाँ का भी दे सकते हैं। यदि आप 200 किलोमीटर दूर जा कर के अपनी सेवाएं दे रहे हैं तो वहाँ पे आप दे सकते हैं। Next, your name is enrolled, नेक्स्ट यहाँ पे देख लीजिए एसी नेम आपको यहाँ पे लिखना है। तो एसी नेम अब आपका जहाँ पे इनरोल है, आपका वोटर आईडी जहाँ से बना हुआ है तो वहाँ का आपको एसी नाम यहाँ पे देना है। नेक्स्ट आपका पार्ट नंबर है, तो पार्ट नंबर आपको मिल जाएगा, आपके वोटर आईडी में ये नहीं मिलेगा। आपको इसके लिए देखना पड़ेगा आपका जो चुनाव के लिए जो पर्ची आपको मिलता है ना, उस पर्ची में होगा, नहीं तो अब आप अपने क्षेत्र के जो बीएलओ हैं, बीएलओ से आप संपर्क कर लीजिएगा, वो आपको आपका पार्ट नाम बता देंगे। Serial number in voter list, voter list में आपका सीरियल नंबर कितना पे है ये भी आपको अपने पर्ची में मिल जाएगा। यदि आपके पास अपना पर्ची नहीं होगा तो आप अपने बीएलओ से संपर्क कीजिएगा, वो आपको बता देंगे दोस्त। नेक्स्ट यहाँ पे बूथ नंबर, आपका जो बूथ नंबर जहाँ आप वोट डालने जाते हैं वो आपको यहाँ पे दे देना है। बूथ नेम, तो बूथ नेम आपका जो बूथ नेम है जहाँ वोट डालने, वोट डालने जाते हैं तो वो नाम आपको यहाँ पे मेंशन कर देना है। और इपिक नंबर, इपिक नंबर भी आपको अपने आपका जो वोटर आईडी है, वोटर आईडी में आप देखिएगा एक नंबर होता है, एन वाई सी समथिंग करके एक नंबर है, वो हर वोटर आईडी में एक यूनिक नंबर होता है, वही आपका इपिक नंबर होता है दोस्तों। तो आप उसको यहाँ पे फिल कर दीजिएगा, या आपके पास पर्ची होगा, जिस पर्ची को लेकर के आप वोट डालने जाते हैं तो उसमें आपको ये सारा इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। और जिसके पास नहीं होगा तो वोटर आईडी में आपको एक ही दो इन्फॉर्मेशन मिलेगा, बाकी आपको अपने बीएलओ से संपर्क करना होगा दोस्तों। नेक्स्ट देख लीजिए आपका बैंक डिटेल्स। जब आप चुनाव ड्यूटी में जाइएगा तो चुनाव ड्यूटी में जो भी जाते हैं उन्हें पैसा भी दिया जाता है दोस्तों, तो इसलिए आपको आपका बैंक नंबर यहाँ पे लिख देना है, bank name, branch name, IFSC code और अकाउंट नंबर। और ये आपका एसबीआई का ही सब लोग डालिएगा जिसमें आपकी सैलरी आ रही है, जिस बैंक में, जिस बैंक डिटेल्स में आपकी सैलरी आ रही है वही आपको बैंक नेम देना है, ब्रांच नेम देना है, आईएफएससी कोड देना है और अकाउंट नंबर भी आपको वही देना है। ऐसा नहीं कि पहले से दूसरा अकाउंट है तो वो वाला दे दे, ऐसा आपको नहीं करना है। जिसमें आपकी सैलरी आती है आपको वही वाला दे देना है। नेक्स्ट यहाँ पे देख लीजिए, is posted for three years और more in the last four years in the same district. तो इसमें सबका नो हो जाएगा क्योंकि सभी नवनियुक्त बयालीस हज़ार शिक्षक को ही ये फॉर्म फिल करनी है और किसी का भी तीन साल और तीन साल से अधिक ऐसा नहीं हुआ है, सबका सिक्स मंथ ही हुआ है। Next date of joining in the district, आप यहाँ पे डेट ऑफ ज्वाइनिंग भी दे सकते हैं। आप जिस डेट में ज्वाइन किए हैं विद्यालय में उस डेट ऑफ ज्वाइनिंग को आप यहाँ पे फिल कर दीजिए, ठीक है ना। नेक्स्ट Is B L O, क्या आप बी एल ओ हैं? यदि कोई अभी नए नए जाते जाते यदि कहीं पे किन्हीं को बी एल ओ का प्रभार दे दिया होगा तो वो यस करेंगे, और मैक्सिमम को तो नहीं मिला है तो वो अपना नो यहाँ पे करेंगे। यदि उनको उनको मिल गया है तो अपना अकाउंट नंबर और पार्ट नंबर वहाँ पे एसी नेम और पार्ट नंबर अपना डाल देंगे। अकाउंट नंबर नहीं, एसी नंबर, एसी नाम आपको डाल देना है, ठीक है। और वैसे 99% चांसेज हैं कि किसी भी नवनियुक्त शिक्षकों को अभी बी एल ओ की जिम्मेवारी शायद नहीं मिली होगी। Next is P W D person with disability, तो यदि आप डिसेबल पर्सन है तो यस कर दीजिए, नहीं है तो नो कर दीजिए, और यस है तो कितना प्रतिशत है आपको यहाँ पे लिख देना है। इज़ टीचर तो बिल्कुल टीचर हैं तो यहाँ पे यस कर देना है। इज़ गैजेटेड ऑफिसर तो नहीं, गैजेटेड ऑफिसर नहीं है तो यहाँ नो कर देना है। रिमार्क्स में आपको क्या फिल करना है दोस्तों, रिमार्क्स में आपको फिल करना है कोई भी आपका एक चिन्ह, जो मार्क चिन्ह होता है कि हाँ यहाँ पे आपका कटा हुआ है, यहाँ पे आपका कोई चीज़ का निशान हो, तो वो चीज़ आपको यहाँ पे फिल दे, कर देना है। कट मार में या लेग, जहाँ पर भी, जहाँ पर भी जो भी चीज़ है ना, बस आप उसको यहाँ पे रिमार्क में कर देना है। और यहाँ पे आपको signature of head of office with seal, मतलब आपके जो प्रधानाचार्य हैं, प्रधानाध्यापक हैं, प्रभारी प्रधानाध्यापक हैं, वो सिग्नेचर करेंगे और मुहर लगा देंगे और इसको ले जा करके आपको जमा कर देना है। बीआरसी तो बीआरसी, अदरवाइज आपको ये जमा हो जाएगा एनआईसी में दोस्तों। अल्टीमेटली ये सारा एनआईसी में ही जाएगा, आपकी पूरा डेटा फिल की जाएगी। और आगे आने वाले जो नगर निकाय चुनाव है दोस्तों, उसमें आप डाउनलोड कर लीजिएगा। वीडियो पसंद आया तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें।